Hey what is up everybody आज का वीडियो थोड़ा special होने वाला है क्योंकि मैं इसमें आप लोगों को बता हूँगा कि GY कैसे बनाते हैं तो आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने का कि मैं इतने boring boring programs बनाता हूँ कभी मैं web development को हटा कर बात कर रहा हूँ कभी मैं python program बनाता हूँ सबसे पहला जो question आता है वह यह आता है कि यार हम किसी को distribute कैसे करेंगे अगर हम उसको distribute करेंगे तो क्या यार वो python install करेगा अपने system पर नहीं python install नहीं करेगा मैंने आप लोगों को एक तरीका बता है जिससे आप बना सकते है python की exe लेकिन उससे बड़ा सवाल यह होता है कि कोई भी program मैं और आप या फिर कोई एक normal user use करता है वो एक graphical user interface होता है वो एक इस तरह की window होती है जिससे की user interact कर सके जैसे की यह है इसमें buttons है इसमें बहुत सारी चीजें है इसको आप minimize कर सकते हैं इसकी google chrome है उसका भी एक code होगा वो भी लिखा गया है किसी programming language को use करके चीज नहीं programming language अब मैं इसमें एक नई tab खोल सकता हूँ अब कुछ भी कर सकता हूँ तो अगर मैं आप लोग को बोलता कि भाई यह program है इसको run कर लो और इसमें यह code लिख दो यह arguments दे दो और आपको पता चल जाएगा कि youtube.com में क्या है और आपको यह न दिखा कर अगर मैं दिखा हूँ इसको source code तो आपको कितना बुरा लगेगा तो इसलिए कोई भी program को चलाने के लिए एक program के साथ interact करने के लिए एक normal user को जो की programmer नहीं होता है हमको चाहिए होता है GUI और GUI हम बनाएंगे इस video series में Tick Inter के through अब यह Tick Inter क्या होता है Tick Inter Python का graphical user interface बनाने का package है तो यह क्या होता है यह एक module के रूप में मिलता है अगर आप Python 3 यूज़ कर रहे हैं तो और Windows यूज़ कर रहे हैं आप लोग तो Windows में आप लोग को यह pre-install मिलता है तो इस video में हम लोग simply यह देखेंगे कि Tick Inter क्या होता है और इससे हम लोग क्या कर सकते हैं इससे बहुत सारे हमारे लोग हैं जो कि Python programming नहीं जानते हैं लेकिन वो शायद GUI बनाना चाहते हैं तो लोग को लिए सबसे पहले मैं बता दूं कि आप लोग को सबसे पहले थोड़ी सी knowledge होने चाहिए Python की तो उस knowledge को प्राप्त करने के लिए मैं आप लोग को suggest करूँगा कि आप लोग जो Python programming के मेरे वीडियोस हैं ये वाली ये playlist जो है Python 3.6 programming tutorials in Hindi आप लोग इसको देख लीजे पूरा ना ही देखें तो ही सही होगा क्योंकि अगर आप लोग 2-3 वीडियोस देखेंगे तो ये वीडियो फॉलो कर पाएंगे लेकिन अगर आप लोग के बस time है बाद में आप लोग पूरा देखना चाहते हैं तो उससे आप लोग और भी समझाया हुआ है बेसिक से स्टार्ट करते हुए तो ये तो बात हुई उन लोग के लिए जो इनको पाइथन नहीं आता था अब उनको पाइथन आता है और वो लोग जानना चाहते हैं कि ये टीक इंटर क्या है तो टीक इंटर क्या है कि एक मॉडियूल है सिंपल अगर आप लोग apt.get से इंस्टाल कर सकते हैं टीक इंटर पाइथन का और उसके बाद जो है आप लोग टीक इंटर यूज कर पाएंगे तो हम लोग बेसिकली इसमें बनाते हैं जीवाइज और जीवाइज होते हैं हमारे Microsoft Word की तरह Microsoft Excel की तरह है फिर आप कोई भी प्रोग्राम दे आप लोग को बताऊंगा कि कैसे आप लोग GUI बना सकते हैं कैसे आप लोग buttons लगा सकते हैं कैसे कोई भी एक program है उसका जो interaction यूजर के साथ को आप अच्छा बना सकते हैं तो आप लोग इस वीडियो से इसको अन तक देखते रहिए और मैं आप लोग लिए इस तरह की वीडियो आना स्टार्ट हो जाएंगे तो अभी एक और चीज़ है यूट्यूब पर जो सब्स्राइब की बात नहीं आते तो आप लोग बैल आइकन में भी क्लिक कर सकते हैं इस वीडियो को देखने के लिए बबबद दने बाद आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीज चैनल को सब्स्राइब कर दीजाओं मिलता हूँ मैं आप लोगों से नेक्स्ट टिटोल में